दोस्तों आज हम बात करेंगे most popular smartphones under 20000 के बारे में। अगर आप देखेंगे ना 10 से लेकर 20-21 हज़ार में बहुत सारे स्मार्टफोन्स आपको मिल रहे हैं। मैं आपको सबके बारे में नाम बताकर बताऊंगा टॉप 5 फ़ोन्स के बारे में, जहाँ पर आप इन्वेस्ट कर लो आपका पैसा बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा। किस फ़ोन के क्या प्रोज एंड कॉन्स हैं, कहाँ पर आपको क्या कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, क्या अच्छी बात है, सब बताया है। वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिएगा। स्टार्ट करते हैं हम 14,000 के साथ। आपको iQOO Z6 मिल रहे हैं 14,000 की रेंज में, और 14,000 में भी आपको कोई ना कोई ऑफर लगाकर और कम प्राइस पे ये फ़ोन मिल जाता है। उस रेंज में अगर आपको कोई गेमिंग के लिए फ़ोन चाहिए तो बेस्ट फ़ोन है ये, मैं आपको बोल सकता हूँ। यहाँ पर है स्नैपड्रैगन 695, जो कि इस रेंज के हिसाब से बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है। अगर मैं आपको कमी बताता हूँ इस प्रोसेसर की, एक तो यहाँ पर एचडीआर का सपोर्ट अवेलेबल नहीं है, ये चीज़ है, और एमोलेड डिस्प्ले इस फ़ोन में आपको नहीं मिलता। आईपीएस पैनल है वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ। बाकी कैमरा फ़ोन का टॉप क्लास का है। अगर मैं देखता हूँ 15,000 से कम की रेंज वाले स्मार्टफोन्स, उनके कंपैरिजन में इसका कैमरा बहुत ही आगे निकल के जा रहा है, और इसका फ्रंट कैमरा ऐसा है जो कि 20,000 तक के फ़ोन को ईजिली बीट कर सकता है। बाकी इसके कैमरा में यह है कि 60 एफ पी एस का ऑप्शन नहीं है और 4K video आप कैप्चर नहीं कर सकते, ये दिक्कत है स्नैपड्रैगन 695 की। वैसे 695 बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं, गेमिंग वाला फ़ोन में आप टॉप क्लास की कर सकते हैं, और फ़ोन यूज़ करने में बहुत ही हैंडी भी फील होता है। बिल्कुल फ़ोन बल्कि नहीं है, काफ़ी स्लिम फ़ोन है और लाइट वेट फ़ोन है। डिज़ाइन भी फ़ोन का टॉप क्लास का ये आप देख सकते हैं। बैटरी यहाँ पर फाइव थाउजेंड एम एच की है, एटीन वोल्ट फास्ट चार्जिंग के साथ। मेरे अकॉर्डिंग अंडर 15,000 ये एक बेस्ट ऑलराउंडर पैकेज है। इसका बेस वेरिएंट आपको मिलता है four G B RAM, one twenty eight G B storage के साथ। तेरह पाँच सौ के आसपास ये फ़ोन आपको मिल जाएगा ऑफर्स लगाकर। दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बताना मुझे कमेंट्स में अगर आपको कोई फ़ोन लेना है 10-12 हज़ार से लेकर 20-21 हज़ार की रेंज में, तो आप इन सब में से कौन से फ़ोन में इन्वेस्ट करना पसंद करेंगे और क्या देखकर आप इन्वेस्ट करते हैं इस रेंज में कोई भी फ़ोन लेने से पहले, बताना मुझे कमेंट्स में। और वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं वीडियो में। हमारा नेक्स्ट फोन है सैमसंग की तरफ से Samsung Galaxy M thirty three five G. अभी रिसेंटली ये फ़ोन लॉन्च हुआ था इंडियन मार्केट में। आपको ये फ़ोन पंद्रह सोलह हज़ार की रेंज में आराम से मिल जाएगा। यहाँ पर है एक्सिनोस 1280 प्रोसेसर। तो मैं कह सकता हूँ प्राइस के हिसाब से अगर मैं इसको कंपेयर करता हूँ स्नैपड्रैगन 695 से, तो उसी लेवल की परफॉर्मेंस यहाँ पर आपको दी जा रही है। साथ में इसका फ़ायदा यह है कि इस फ़ोन में नॉक्स सिक्योरिटी अवेलेबल है, जो कि यहाँ पर बहुत ही अच्छे से काम भी करती है। सिक्योर फोल्डर भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। अगर आपको सैमसंग का फ़ोन चाहिए तो इस रेंज में ये बेस्ट सैमसंग फ़ोन है, मैं आपको बोल सकता हूँ। यहाँ पर भी आपको नॉर्मल डिस्प्ले मिल रहा है, एमोलेड नहीं है इस फ़ोन में, टीएफटी या एलसीडी पैनल है, मतलब कहीं पर लिखा हुआ है एलसीडी और कहीं पर टीएफटी मेंशन किया हुआ है। लेकिन जो डिस्प्ले की क्वालिटी है वहां पर मैंने कोई दिक्कत नहीं देखी है, बिकॉज मैंने इसे कंपेयर किया था iQOO Z6 और Poco M4 Pro के साथ। ये तीनों ही डिस्प्ले आप देख सकते हैं। यहाँ पर सबसे बेस्ट लग रहा है Samsung M33 का डिस्प्ले है। वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी है इस फोन में, और ये यहाँ पर बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर जाता है। कोई मैंने यहाँ पर लैग वगैरह नोटिस नहीं किया, बिकॉज वन you आई यहाँ पर बहुत ही सही लगा मुझे। हार्डवेयर सॉफ्टवेयर दोनों सैमसंग है, तो यहाँ पर ऑप्टिमाइजेशन काफ़ी अच्छी की हुई है इस फोन में, और फोन की इनलाइन फील भी मुझे अच्छी लगी है। मैट फिनिशिंग आपको मिलती है कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको फ़ोन को लंबे टाइम तक यूज़ करने में, फ़ोन आपको कंफर्टेबल फील होगा। हाँ, थोड़ा हैवी फ़ोन आपको लग सकता है यूज़ करने में, बिकॉज यहाँ पर है सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी। अगर मैं कैमरा की बात करता हूँ तो रियर में प्राइमरी कैमरा है फिफ्टी मेगापिक्सल का। कैमरा मुझे इसका ज़बरदस्त लगा इस सेगमेंट का, इसको भी बोल सकता हूँ ये best camera phone है सैमसंग की तरफ से। एंड्रॉइड ट्वेल्व पे ये फोन चल रहा है और आपको यहाँ पर दो साल तक ओएस अपडेट मिलता रहेगा, ये भी प्लस पॉइंट है। तो बारह यहाँ पर मिल रहा है, तेरह चौदह भी आपको यहाँ पर मिलेगा। हमारा नेक्स्ट फोन फिर से है आईकू की तरफ से, ये फोन है iQOO Z3। देखो ये फोन वैसे लॉन्च हुआ था सत्रह अठारह हज़ार के आसपास की रेंज में, बट ऑफर्स में ये फोन आपको मिल जाता है पंद्रह सोलह की रेंज में। यहाँ पर आपको मिल रहा है स्नैपड्रैगन सेवन सिक्सटी एट जी। इसको मैं बोल सकता हूँ परफॉर्मेंस के लिए इस रेंज का टॉप क्लास का फ़ोन, पंद्रह सोलह हज़ार की रेंज का, क्योंकि स्नैपड्रैगन सेवन सिक्सटी एट जी बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है। गेमिंग आप यहाँ पर अच्छी खासी कर पाएंगे और यहाँ पर आपको मिलता है I P S panel one twenty hertz refresh rate के साथ। कैमरा भी फोन का यहाँ पर आपको टॉप क्लास का मिल जाएगा। रियर में प्राइमरी कैमरा है सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का, कलर, डिटेल, डायनेमिक रेंज सब कुछ यहाँ पर टॉप क्लास का मिलता है। फ्रंट कैमरा भी फोन का मुझे काफ़ी अच्छा लगा था। यहाँ पर सिक्स पॉइंट फाइव इंच का डिस्प्ले है, फोन यूज़ करने में हैंडी भी फील होता है, बिल्कुल ये हैवी नहीं लगता, कंफर्टेबल लगता है। लंबे टाइम तक आप इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं और सिंगल हैंड से भी आप फोन को यूज़ कर पाएंगे बिना किसी टेंशन के, बिकॉज सिक्स पॉइंट फाइव इंच एक परफेक्ट स्क्रीन साइज है। बैटरी यहाँ पर मुझे थोड़ी कम लगी है, बैटरी यहाँ पर है फोर्टी फोर हंड्रेड एम एच की, लेकिन अच्छी बात है पचपन वोल्ट की चार्जिंग ये फोन सपोर्ट करता है। फोन आपका डाउन जल्दी होगा लेकिन वो चार्ज भी जल्दी से हो जाएगा। कोई यहाँ पर हीटिंग इशू भी मैंने नहीं देखा और यहाँ पर वन ट्वेंटी हर्ट्ज को सेवन सिक्सटी एट जी बहुत ही अच्छे से हैंडल कर लेता है। यहाँ पर अगर एमोलेड डिस्प्ले होता तब मैं कह देता ये ऑलराउंडर फोन है इस सेगमेंट का, बट एमोलेड नहीं है, आईपीएस पैनल है। ये एक चीज़ है बस जो आपको माइंड में रख के चलना है, इसके अलावा सब कुछ टॉप क्लास का है। हमारा नेक्स्ट फोन है मोटो जी सेवेंटी वन। ये मैं कह सकता हूँ एक ज़बरदस्त वाला पैकेज है मोटोरोला की तरफ से। जो चीज़ें आपको बाकी में नहीं मिल रही हैं वो यहाँ पर दी गई हैं, जैसे कि क्लीन यूज़र इंटरफेस, कोई एड्स ब्लोटवेयर का पंगा यहाँ पर आपको नहीं मिलता, लेकिन यहाँ पर भी आपको स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव मिल रहा है। जो इसकी लिमिटेशंस है वो आपको यहाँ पर भी देखने को मिल जाएंगी, एच डी आर का ना होना या फोर के वीडियो कैप्चर ना हो पाना। बाकी वैसे परफॉर्मेंस टॉप क्लास की है, ऑप्टिमाइजेशन फोन में कमाल की की गई है। यहाँ पर सिक्स नाइन्टी फाइव बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्म कर रहा है और एमोलेड डिस्प्ले है इस फोन में, ये भी एक शान है इस फोन की। सिक्स पॉइंट फोर जीरो इंच का डिस्प्ले है यहाँ पर, फोन यूज़ करने में बहुत ही हैंडी फील होगा आपको, मज़ा आएगा फ़ोन को यूज़ करने में, कंफर्टेबल लगता है। लंबे टाइम तक इसको सिंगल हैंड से भी आराम से यूज़ कर सकते हैं। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है, थर्टी थ्री वोट की फास्ट चार्जिंग ये फोन सपोर्ट करता है। अच्छी बात यह है कि यहाँ पर क्लीन यूआई है, लेकिन कस्टमाइजेशन के सभी जरूरी ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। कोई सिक्योरिटी को लेकर भी दिक्कत नहीं आएगी बिकॉज यहाँ पर थिंक शील्ड सिक्योरिटी आपको मिल जाएगी। आपको जो भी फ़ोन मिल रहा है इस बजट में, एक तो आपको सैमसंग दे रहा है नॉक्स सिक्योरिटी और मोटोरोला दे रहा है थिंक शील्ड सिक्योरिटी, बाकी आईकू हो या फिर शॉमी हो, ये हमें सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं। ये मैं कह सकता हूँ एक बहुत ही अच्छा फाइव जी पैकेज है मोटोरोला की तरफ से। हाँ, यहाँ पर हाई रिफ्रेश रेट नहीं है, सिक्सटी हर्ट्ज़ का डिस्प्ले आपको मिल रहा है, ये एक चीज़ है जो आपको माइंड में रख के चलना होगा। और कैमरा फ़ोन का ठीक है लेकिन उतना भी स्ट्रॉन्ग नहीं है जितना कि होना चाहिए था। हाँ, जो आपको सेम रेट में पोको एक्स फोर प्रो मिल रहा है उसके कंपैरिजन में इसका कैमरा एक कदम आगे निकल के जाता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट फ़ोन के बारे में जो कि है शॉमी की तरफ से। मैं जानता हूँ आपको इस रेंज में पोको एक्स फोर प्रो मिल रहा है, लेकिन वो मैं आपको फिलहाल रिकमेंड नहीं कर रहा, because वहाँ पर यूआई बग्स बहुत सारे देखने को मिल रहे हैं। मैं आपको इसकी जगह पे Redmi Note 11 Pro Plus recommend कर सकता हूँ। वहाँ पर यूआई बग्स उतने नहीं है जितने कि हमें मिलते हैं Poco X4 Pro में। यहाँ पर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 695, अच्छा प्रोसेसर है, परफॉर्मेंस को लेकर दिक्कत नहीं आएगी आपको। आजकल हमें मिड रेंज में ज़्यादातर फ़ोन यही प्रोसेसर दे रहे हैं। इसकी लिमिटेशंस हैं जो मैं आपको बता चुका हूँ पहले। यहाँ पर परफॉर्मेंस को लेकर कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है आपको एमोलेड डिस्प्ले के साथ। वन ट्वेंटी हर्ट्ज इस फोन में अच्छा परफॉर्म करता है, कोई शिकायत नहीं होने वाली है आपको। इसका भी मैं रिव्यू कर चुका हूँ, वो आप चेक कर लेना, डिस्क्रिप्शन में आपको मैं वीडियो का लिंक दे दूंगा। यहाँ पर 6.67 इंच का डिस्प्ले आपको मिल रहा है। फोन काफी बड़ा और थोड़ा आपको हैवी फील हो सकता है यूज करने में। यहाँ पर रियर में प्राइमरी कैमरा है 108 मेगापिक्सल का। कैमरा फोन का मुझे ठीक लगा प्राइस के हिसाब से, बीस हजार के अंदर फोन मिल जाता है आपको ये, तो उस रेंज में कैमरा सही है फोन का। बैटरी यहाँ पर है फाइव थाउजेंड एम एच की और सिक्सटी सेवन वोल्ट की चार्जिंग यहाँ पर आपको मिल जाती है, तो बैटरी बैकअप भी ठीक मिलता है इस फोन में, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। डिस्प्ले की क्वालिटी वैसे यहाँ पर टॉप क्लास की है, मतलब मैं कह सकता हूँ बेस्ट एमोलेड डिस्प्ले है इस सेगमेंट का, वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ। स्टीरियो स्पीकर्स भी इस फोन में आपको मिल जाएंगे। स्पीकर की क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी लगी है मुझे। इसको मैं बोल सकता हूँ एक ऑलराउंडर पैकेज इस रेंज का। बस वही है H D R, four K video, sixty F P S पे वीडियो कैप्चर ना हो पाना, ये तीन चार चीज़ें हैं जो आपको माइंड में रख के चलना है। उसके अलावा कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी इस फोन के साथ। हमारा लास्ट फोन है आज का वन प्लस की तरफ से, यह OnePlus Nord C E two. वैसे इस फोन का प्राइस ज़्यादा है, बट ये आपको फोन ऑफर्स में बीस हज़ार पाँच छः सौ की रेंज में आराम से मिल जाएगा और उस रेंज में बेस्ट वन प्लस फोन है ये, ये मैं बोल सकता हूँ आपको। यहाँ पर है सिक्स पॉइंट फोर थ्री इंच का AMOLED display, ninety hertz refresh rate के साथ। डिस्प्ले की क्वालिटी अच्छी है और साथ में साइज भी परफेक्ट है, कॉम्पैक्ट फोन फील होता है यूज़ करने में। इसका भी मैं वीडियो कर चुका हूँ, वो आप चेक कर लेना। डिस्प्ले का कलर रिप्रोडक्शन वगैरह भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा था। हाँ, जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है वो ठीक है, लेकिन ग्लोसी फिनिशिंग है यहाँ पर। फिंगरप्रिंट्स यहाँ पर काफ़ी जल्दी आ जाते हैं, ये एक चीज़ है जो आपको देख के चलना होगा। आपको हर टाइम इस फोन को क्लीन करते रहना पड़ेगा। अगर मैं बिल्ड क्वालिटी की बात करता हूँ तो ये फोन आता है प्लास्टिक बिल्ड के साथ और आपको मिलती है ग्लोसी फिनिशिंग। ये एक चीज़ है, आपको हर टाइम फ़ोन को क्लीन करते रहना पड़ेगा। बाकी फ़ोन जब आप फर्स्ट टाइम हाथ में लोगे तो आपको लगेगा कि यहाँ पर आपको ग्लास बिल्ड क्वालिटी दी गई है। क्वालिटी अच्छी है प्लास्टिक की, लेकिन ग्लोसी है। अगर ये मैट होता ना तो मज़ा आ जाता। परफॉर्मेंस यहाँ पर अच्छी है, डायमेंसिटी नाइन हंड्रेड यहाँ पर आपको मिल जाएगा, तो उस रेंज में परफॉर्मेंस को अगर मैं देखता हूँ तो बेस्ट है। सिक्स नाइन्टी फाइव से काफ़ी अच्छा है डायमेंसिटी नाइन हंड्रेड। यहाँ पर कोई लिमिटेशन नहीं है जो आपको मिलती है सिक्स नाइन्टी फाइव में। बैटरी पैंतालीस सौ एम एच है, सिक्सटी फाइव वोल्ट की चार्जिंग ये फोन सपोर्ट करता है। साथ में इस फोन में रियर में प्राइमरी कैमरा है सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का। कैमरा क्वालिटी ठीक है, बस ये है कि कई बार ये कलर्स को थोड़े आर्टिफिशियल बना देता है, उसके अलावा कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। कैमरा थोड़ा और इंप्रूव हो जाए तब मैं कहूँगा कि ये फ़ोन परफेक्ट बन जाएगा अपने सेगमेंट में, कैमरा के मामले में भी। बाकी यहाँ पर सिंगल स्पीकर आपको मिल रहा है, लेकिन स्पीकर की क्वालिटी अच्छी लगी है मुझे। सिंगल स्पीकर है लेकिन काफ़ी लाउड और क्लियर है। तो ये कुछ फ़ोन थे जो आपको मिल जाते हैं बीस हज़ार के आसपास की रेंज में, और मुझे लगता है इनमें से कोई भी फ़ोन आप ले लो आपको दिक्कत नहीं आएगी। आपकी प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग आप देख लेना आपको इनमें से किस फ़ोन में इन्वेस्ट करना है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको कुछ हेल्प मिलेगी आज की वीडियो से। अगर आपको हेल्प मिले तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। Thanks for watching this video.